सिट्रॉन ने अपनी नई वाली C3 को अनवेल कर दिया है, जो कि इस ब्रांड की इंडिया में एक sub 4 meter compact SUV होगी या फिर हैचबैक होगी।
ही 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 बड़ा आया कार रिव्यू करने SUV को हैचबैक बोल रहा है।
और बताऊंगा हैचबैक की होगी। और इसमें आपको सही लुक्स मिलती है और इंडिया में rival करने वाली है Nissan Magnite से। तो पहले हम आते हैं इस गाड़ी की लुक्स में, जो कि कुछ ज़्यादा ही लग्सी है, जो कि आपने शायद ही सोचा हो कि ऐसी होगी। जिसमें इस गाड़ी में आपको सामने डुअल पार्ट वाली ग्रिल मिलती है, जिसमें आपको जो लोगो है इस ब्रांड का इंटीग्रेटेड मिलता है। और साथ ही में जो इस गाड़ी की लाइट्स है आपको डुअल स्प्लिट वाली मिलती है, जिसमें आपको ऊपर एलईडी मिलती है और नीचे आपको व्हाइट बीम लाइट मिलती है। जिसका सामने का बम्पर है उसमें आपको ब्लैक पार्ट मिलते हैं, साथ ही में जो फॉग लैंप है उसके राउंड में आपको ऑरेंज हाउसिंग मिलती है, जो कि मुझे पसंद नहीं है, मुझे नहीं पसंद ये सारी चीजें। और साथ ही में आपको नीचे ग्रे क्लैडिंग मिलती है, जो कि सही लगती है। साइड में इस गाड़ी में आपको 16 इंच के alloys मिलते हैं, जो कि ठीक ठाक है और थोड़े छोटे ही है। और साइड में इस गाड़ी में एक बहुत ही बेकार चीज है, जिसमें आपको जो डोर हैंडल है ऐसे पुराने जमाने वाले मिलते हैं, जो कि ऐसे नीचे हाथ डाल के खुलते हैं। तो ये मेरे ख्याल से बहुत ही अपमान है हम लोगों का, क्योंकि 2021 में आ चुके हैं हम और अभी ये वाले डोर हैंडल <laughs> मुझे नहीं लगता कि इस्तेमाल करने चाहिए थे कंपनी को, ये तो वैगनर में भी आ रहे हैं। और ये वाले डोर हैंडल तो ऐसे लगते हैं कि इससे अगर आप गाड़ी को खोलेंगे तो आपका अपमान हो रहा है, ऐसे लगते हैं। तो ये थोड़ी खराब चीज है। जिसमें आपको साइड में क्लैडिंग मिलती है ब्लैक कलर की, जो कि थोड़ी मोटी है। और इस गाड़ी के साइड में आपको एक स्क्वायर मिलता है, जो कि इस ब्रांड का ऐसे एक हेरिटेज है, जो कि आपको हर एक गाड़ी में मिलता है। जो इसकी हाइट है काफी अच्छी खासी है, जिससे इस गाड़ी में आपको बढ़िया स्पेस मिलने वाली है। इसकी छत आपको डुअल टोन फिनिश वाली मिलती है, जिसमें आपको ऑरेंज कलर मिलता है, जो कि इंडिया में कोई नहीं खरीदने वाला। इंडिया में सबको व्हाइट ब्लैक ग्रे वगैरह पसंद है, ये ऑरेंज वॉरेंज कोई नहीं खरीदता। और साथ ही में आपको रूफ रेल मिलते हैं, जो कि ग्रे कलर में है। और इस गाड़ी में इसके लास्ट वाले पिलर में आपको स्ट्राइप्स मिलती है ब्लैक कलर की, जो कि थोड़ी स्पोर्टी लुक्स देने के लिए बनी है। और पीछे इस गाड़ी में आपको जो लुक्स है थोड़ी बढ़िया मिलती है सामने से, जिसमें आपको स्क्वायर वाली लाइट्स मिलती है, जिसमें आपको साइडों में एलईडी मिलती है, बीच में आपको बड़ा सिट्रॉन का लोगो मिलता है और साथ ही में आपको ब्लैक कलर का बम्पर मिलता है और उसमें आपको ग्रे क्लैडिंग मिलती है, जो कि सही लगती है। और आपके सामने चार गाड़ी आ रही है, जो कि Renault Kiger, Nissan Magnite, ये वाली गाड़ी और पता नहीं चौथी कौन सी डालू।
It's been a long day without you, my friend.
और आपको बताना है चारों में से कौन सी बेस्ट लुकिंग है। मैं मानता हूँ कि जो वर्स्ट लुकिंग है ये सिट्रॉन की C3 है, क्योंकि इसमें थोड़ा कबाड़ा कर दिया कंपनी ने, जो कि मुझे पसंद नहीं आया। काफी लोग कह रहे हैं कि ये गाड़ी एक SUV है, जो कि इंडिया में Nissan Magnite से, Tata Nexon से और बाकी Hyundai Venue वगैरह से rival करेगी। लेकिन मैंने थोड़ी बहुत रिसर्च करी, क्योंकि मुझे शक हो रहा था इसे देख के कि असलियत में SUV है या फिर नहीं। तो मैंने इस गाड़ी की पूरी प्रेस रिलीज पढ़ी, जो कि बहुत ही बड़ी थी। तो उसके लिए लाइक दबाना और सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि आप सब carversal प्रोस इतनी बोरिंग प्रेस रिलीज पढ़े, क्योंकि भाई ऑब्वियसली आपकी जिंदगी में और भी बड़ी चीज़ें करने को, जैसे carversal को देखना। तो मैंने जब इस गाड़ी का पूरा प्रेस डॉक्यूमेंट पढ़ा, मुझे पता चला कि जो सिट्रॉन है वो खुद ही इस गाड़ी को SUV बोल नहीं रहे, जो हमारे देश के अन्य यूट्यूबर है <laughs> वही इस गाड़ी को SUV के तौर पे क्लासीफाई कर रहे हैं। असलियत में ये एक बी सेगमेंट की हैचबैक है, जो कि सिट्रॉन कह भी रही है, लेकिन इसमें आपको जो ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है वो 180 एम एम की है तो इस गाड़ी में आपको थोड़े बहुत SUV वाले स्टैंड मिलते हैं। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि ये गाड़ी सिर्फ हैचबैक है जिसमें आपको थोड़ी बढ़िया ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है और एक प्रॉपर SUV नहीं है जो कि इंडिया में नेक्सॉन से और Hyundai Venue से rival करेगी। तो मिथ बस्टर बन गया भाई अब हम। जो इसका इंटीरियर है बहुत ही डरावना है, जो कि आपको थोड़ी देर में बताता हूँ क्यों डरावना है। जिसमें आपको जो डैशबोर्ड है काफी कूल मिलता है, जिसमें आपको 10 इंच की स्क्रीन मिलती है जो कि बहुत ही बढ़िया है और अपने सेगमेंट की सबसे बड़ी में से एक है। साथ ही में आपको बड़े बड़े एसी वेंट मिलते हैं और जो डैशबोर्ड है उसमें आपको मेटालिक फिनिश मिलती है जो कि बॉडी कलर है, जो कि बहुत ही कूल लगती है। जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उसमें आपको स्क्रीन मिलती है जिसमें आपकी जो स्पीड है सिर्फ आपको वही दिखेगी डिजिटल फॉर्मेट में, बाकी सारा एनालॉग है। और साथ ही में जो स्टीयरिंग व्हील है वो भी आपको सही मिलता है। लेकिन जो इसके डैशबोर्ड के एसी कंट्रोल वाले बटन है काफी बेसिक से हैं, जिसमें आपको बेसिक नॉब मिलते हैं और कुछ भी ऐसे एडवांस नहीं मिलता। और साथ ही में आपको डैशबोर्ड में एक फोन होल्डर मिलता है जो कि मैं मानता हूँ कि थोड़ा बहुत कूल है। जो इसका गियर बॉक्स है वो भी काफी बेसिक सा है और जो इसका डरावना पार्ट आता है वो इसके साइड के दरवाजों में है, जिसमें मैंने नोटिस करा <laughs> कि जो इसका ड्राइवर जोन वाला दरवाजा है उसमें आपको सिर्फ दो ही मिल रहे हैं विंडो कंट्रोल। तो पहले तो मुझे अपनी आंखों पे विश्वास नहीं हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है। 21वीं सदी में सिट्रॉन हमसे चाहते हैं कि हम मजदूरी करके जो इसकी खिड़कियां ऊपर करे और नीचे करे। तो फिर मैंने इस गाड़ी की दूसरी फोटोज देखी और वीडियोस देखी और मुझे पता चला कि सच्ची में इस गाड़ी में आपको पीछे वाले दरवाजों में शायद आपको विंडो कंट्रोल मैनुअल मिलने वाले हैं, जो कि बहुत ही ज्यादा खराब बात है। और भाई मुझे तो झटका लग गया था देख के कि इक्कीसवीं सदी में हम इतने एडवांस हो गए हैं, हम स्पेस में जा रहे हैं और सिट्रॉन अभी भी हमें विंडो कंट्रोल मैनुअल दे रहे हैं जिसमें मजदूरी करनी पड़ती है। तो भाई बहुत ही खराब बात है। और मेरी एडवाइस है इस ब्रांड को कि ये वाला फीचर इंडिया में लॉन्च नहीं करना चाहिए, क्योंकि इंडिया में वैसे इतने स्पेसिफिक है लोग गाड़ी खरीदते वक्त, और अगर ऐसा कुछ लॉन्च कर दिया फिर तो बहुत ही बुरी पिटने वाली है गाड़ी। जो इस गाड़ी का व्हील बेस है आपको 2.5 मीटर का मिलता है, जो कि नेक्सॉन जितना है। तो इसलिए इस गाड़ी में आपको सही स्पेस मिलने वाली है इसके इंटीरियर में। और साथ ही में जो सिट्रॉन की सीट्स होती है काफी कंफर्टेबल होती है, तो इसमें आपको वही वाली मिलने वाली है जिससे इस गाड़ी में आपको आराम आएगा बैठने में।
भाई भाई पर तूने सनरूफ के बारे में तो बताया नहीं।
तो मुझे बोलते हुए दुख हो रहा है, लेकिन इसमें आपको सनरूफ नहीं मिलती। <laughs> तो अगर आपको ऐसे शौक था सनरूफ में खड़े होने का तो इस गाड़ी में आपको वो वाला फीचर नहीं मिलने वाला। और मैंने तो ये देखा है कि सिट्रॉन जब इस गाड़ी को इंडिया में लॉन्च करे होंगे तो उनके दिमाग में ये होगा,
सर सर सिर्फ पचास यूनिट बिक्री है महीने की, हमारे जो डीलरशिप है पूरे खाली पड़े हैं, कुछ करो वरना इंडिया में डीलरशिप भी बंद हो जाएंगे फोर्ड की तरह।
आ, मैंने सुना इंडिया में सस्ती SUVs बिकती है।
हाँ सर बिल्कुल, आप नेक्सॉन का या फिर Hyundai Creta का हाल देख लो, वही बिकती है इंडिया में।
तो ऐसा अगर इनसे सस्ती SUV बना दे जो कि SUV हो भी ना, सिर्फ हैचबैक हो, लेकिन उसे SUV का नाम दे दे। इंडिया में वैसे ही लोग पागल SUV के लिए। ये देख क्या गाड़ी बनाई है हमने।
आ, सर मेरे ख्याल से थोड़ी ज़्यादा बेसिक नहीं है गाड़ी।
तो भाई काफ़ी बेसिक है ये गाड़ी ऑब्वियसली, और जो इसका प्राइस होने वाला है वो भी <laughs> बेसिक रहना चाहिए, अगर नहीं होगा तो ऑब्वियसली कौन ही खरीदेगा। तो मैं मानता हूँ कि इसका प्राइस होना चाहिए इंडिया में अराउंड साढ़े पाँच लाख से स्टार्टिंग, और जो मैक्सिमम जाना चाहिए आठ लाख रुपए एक्स शोरूम इंडिया का जाना चाहिए। और इससे एक रुपये भी ज़्यादा मत लेना, क्योंकि वैसे गाड़ी मैं बहुत ही हाई प्राइस करके बेच रहा हूँ, <laughs> मतलब बता रहा हूँ, अगर उससे ज़्यादा महंगी हुई तो कोई फायदा नहीं होगा इसे लेने का। और जिसका लॉन्च है इंडिया में 2022 के फर्स्ट हाफ में होने वाला है, तो देखते हैं क्या होता है लॉन्च के बाद। और बाकी मैं मानता हूँ कि सिट्रॉन को थोड़े अपग्रेडेशन करने चाहिए इंडिया वाली मार्केट के लिए, क्योंकि बहुत ही बेसिक गाड़ी अभी है।